जो भग्वान सिर्फ की विदी विधान से पूजा करते हैं उस पर भग्वान भोले प्रशन होते हैं और उसकी राह में आने वाली सभी वाधाओं को दूर करते हैं साथ ही उसे हर कारेों में सफलता मिलनी सुरू हो जाती है आईए जानते हैं कि कैसे करे भगवान सिफ की पूजा और क्या है इसका महतु देवो के देव महादेव कहलाने वाले शंकर भगवान की पूजा करने के लिए सोंबार का दिन बेहसु माना जाता है ऐसे में जो भग्त सोंबार को ब्रत रखकर भगवान सिव की पूजा करता है उसकी हरमनों कामना पूरी होती है सुख सम्रत्धी की कामना के लिए शिवलिंग को पंचामरत से स्नान कराए उसके बाद शिवलिंग पर चंदन भुभूत आदी का दिलक लगाए साथ ही बेल पत्र और सम्री पत्र भी चढ़ाएं ऐसा करने से भगवान संकर अतिप्रशन्य होते है मानता ये भी है कि जो भग्त सोंबार के दिन भगवान सिव का रुद्रा अविशेक करता है उसके जीवन से चुड़े सभी रोग दोश और संकर दूर हो जाते है सिव जी का रुद्रा अविशेक हर कारियों के लिए अलग-अलग वस्तों से किया जाता है संतान प्राप्ति के लिए सोंबार के दिन शिवलिंग पर घी से अविशेक करे तो वही धन की प्राप्ति के लिए सोंबार को करने के रस से शिवलिंग का अविशेक करे दुखों और पापों से मुक्ती के लिए सुमबार के दिन गंगा जल से शिवलिंग पर अवशेक करे सत्रों से छुपकार अपाने के लिए सरसों के तेल से शिवलिंग पर अवशेक करे एशरे के प्राप्ति के लिए सहर से शिवलिंग पर अवशेक करे सोंबार के दिन इश्नान के बाद लाल के सरिया या सफेद रंग का वस्तर पहन कर शेव लिंग पर गंगा चल चड़ाए साथी बेल पत्र समी पत्र अच्छत चंधन धतूरा अर्पित करे इसके बाद 108 बार महा मृत्यूंचे का जाब करे ऐसा करने से भगवान सेव चल्दी प्रसंद होते हैं और आपकी सारे परिशानियों को दूर करते हैं वेरे रिपोर्ट आई पियन